Hello friend, discrete mathematics के लेक्चर नंबर 23 में आपका स्वागत है। इस लेक्चर में हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं अभी सेट ऑपरेशन का। पिछले लेक्चर में हमने यूनियन इंटरसेक्शन पर डिस्कशन किया था। अब नेक्स्ट डिस्कशन का टॉपिक है हमारा कार्टेशियन प्रोडक्ट या क्रॉस प्रोडक्ट जिसको बोलते हैं। क्रॉस प्रोडक्ट का मतलब क्या है? देखिए, कार्टेशियन प्रोडक्ट की अगर हम बात करें तो हम दो सेट की बात करेंगे। मान लेते हैं सेट ए है और इसका जो मेंबर वेरिएबल है ये वन टू थ्री है। एक दूसरे सेट की हम बात करें बी, इस सेट में दो अलग-अलग हम सेट बना लेते हैं, इसके मेंबर है ए बी। अब देखिए कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या कहता है, इसको ए इंटू बी भी बोलते हैं या ए और बी का क्रॉस प्रोडक्ट भी बोलेंगे। तो क्रॉस प्रोडक्ट कहता क्या है कि इसमें जो सेट के मेंबर होंगे, मतलब ए क्रॉस बी जो नया सेट हमारा तैयार होगा वो कैसे होगा। तो कार्टेशियन प्रोडक्ट में अब जो सेट होगा वो दोनों का कॉम्बिनेशन होगा, मतलब वन ए और दूसरा मेंबर होगा वन बी। इसी तरह टू के साथ अगर हम क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे तो फिर टू ए एक मेंबर होगा और दूसरा मेंबर होगा टू बी। इसी तरह आगे हम चलें तो फिर मेंबर होगा थ्री ए और थ्री बी। तो कार्टेशियन प्रोडक्ट सेट जो दो अलग-अलग सेट हैं, इन दोनों के कार्टेशियन प्रोडक्ट की बात हम करें तो स्वाभाविक है कि जो भी इसके मेंबर वेरिएबल होंगे वो दोनों ही सेट के मेंबर से बनाए जाएंगे और ये मेंबर इटसेल्फ एक मेंबर होगा। वन ए एक अलग मेंबर एलिमेंट है इस क्रॉस प्रोडक्ट का। तो यहाँ ध्यान रखना पड़ेगा कि इस प्रोडक्ट क्रॉस प्रोडक्ट के बाद जो सेट बन रहा है उस सेट में इन दोनों के प्रोडक्ट का जो वैल्यू है वही हमारे सेट के मेंबर है। इसलिए one A one B two A two B three A और थ्री बी, हमने क्या किया, सेट ए के हर वैल्यू को सेट बी के हर एलिमेंट से मल्टीप्लाई एक तरह से आप मान सकते हैं, लेकिन मल्टीप्लिकेशन यहाँ वैल्यू को एक साथ कॉन्केटनेट करके हम करते हैं। मल्टीप्लिकेशन का कोई अरिथमेटिक मीनिंग यहाँ नहीं होगा और ये इंडिपेंडेंट एक वैल्यू होगा वन ए।
क्रॉस प्रोडक्ट की बात अगर हम करें, कार्टेशियन प्रोडक्ट की बात करें, तो एक बात हमेशा ध्यान में रखेंगे कि ये ऑर्डर्ड पेयर की बात हो जाएगी। यहाँ पर ऑर्डर्ड की बात हम नहीं करते थे, लेकिन जब क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे तो हमेशा ध्यान में रखेंगे आप कि one A is not equal to A one. ये दोनों अलग-अलग बातें हैं। हम अगर यहीं पर बी इंटू ए करते क्रॉस प्रोडक्ट, तो उसके जो एलिमेंट होंगे वो बिल्कुल ही अलग होंगे। बी इंटू ए अगर कार्टेशियन प्रोडक्ट हम करें तो हमारे एलिमेंट के वैल्यू क्या होंगे, ए से बारी बारी से हम मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब पहला एलिमेंट होगा ए वन, दूसरा एलिमेंट होगा ए टू, तीसरा एलिमेंट होगा ए थ्री। इसी तरह फिर बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो बी वन, बी टू और बी थ्री, और ये सेट के मेंबर हो जाएंगे। ये दोनों मेंबर देखने में तो एक जैसे हैं लेकिन एक जैसे हैं नहीं। यहाँ पर ऑर्डर्ड पेयर की बात होती है, क्रॉस प्रोडक्ट के बाद जो एलिमेंट हमारे पास मिलते हैं वो निश्चित रूप से ऑर्डर्ड पेयर के रूप में होंगे, जो दोनों ही सेट को के एलिमेंट को मिलाकर बनाए जाएंगे और उनके ऑर्डर का विशेष ध्यान रखना होगा। वन ए और ए वन दोनों बिल्कुल अलग एलिमेंट हैं, दोनों को एक साथ मिलाने की ज़रूरत नहीं है, ये ध्यान में रखेंगे। तो ये कॉन्सेप्ट है क्रॉस प्रोडक्ट का। क्रॉस प्रोडक्ट में एक बात और हम ध्यान रख सकते हैं कि क्रॉस प्रोडक्ट में अगर हम चाहें तो हम ए इंटू ए भी कर सकते हैं। किसी भी सेट को उसके साथ ही क्रॉस प्रोडक्ट भी किया जा सकता है, ये ध्यान में रखने की बात है। तो अगर सेम वैल्यू के साथ हम क्रॉस प्रोडक्ट करें तो हमारा एलिमेंट क्या होगा, यहाँ पर होगा वन वन, ये ऑर्डर्ड पेयर होगा, one two, then one three, इसके बाद two one, two two, two three, three one, three two, और थ्री थ्री। तो इस तरह से आप ध्यान में रखेंगे कि हम किसी सिंगल सेट को भी उसी, उसको उसी सेट से क्रॉस प्रोडक्ट कर सकते हैं और क्रॉस प्रोडक्ट के बाद उसमें जितने भी वेरिएबल होंगे वो उन्हीं के साथ पेयर बना करके आएंगे और ये पेयर हमेशा ऑर्डर्ड पेयर होंगे। अब one one, one two, one three, two one, two two, two three and three one, three two और थ्री थ्री, ये सारे पॉसिबल कॉम्बिनेशन जो होंगे वो उस क्रॉस प्रोडक्ट के मेंबर माने जाएंगे। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि कार्टेशियन या क्रॉस प्रोडक्ट किसी सेट का आप कैसे निकालते हैं। दो सेपरेट सेट, अलग-अलग सेट का भी निकाल सकते हैं और किसी एक इंडिविजुअल सेट का भी क्रॉस प्रोडक्ट किया जा सकता है। तो ये हुआ कार्टेशियन प्रोडक्ट की बात। इसके बाद नेक्स्ट जो वैल्यू है वो बोलता है पावर सेट। देखिए कार्टेशियन प्रोडक्ट अलग है और पावर सेट अलग है। पावर सेट क्या डिफाइन करता है? It is a set of all subset including the empty set. अब देखिए इसको हम कैसे डिफाइन करें, एक छोटे सेट पर हम कर ले तो ज़्यादा बढ़िया है। अगर हम मान लेते हैं एक सेट हम सी ले लें, उसमें सिर्फ दो ही वैल्यू ले लें, वन और टू, मान लेते हैं एक ऐसा सेट है, तो पावर सेट ऑफ सी क्या होगा? पावर सेट ऑफ सी कहता है it is a set of all subset including the empty set. अभी हमने सबसेट बनाया था उसका, तो यहाँ पर जो वैल्यू होगा किसी सेट का, अगर वन टू ही हमारे पास सेट है सी, इसका पावर सेट अगर हम निकालेंगे तो देखिए इसमें क्या होगा, सबसे पहला जो सबसेट होगा वो फाइव होगा, इसके बाद दूसरा सबसेट सिंगल वैल्यू के लिए हो सकता है, तीसरा टू के लिए होगा, फिर वन टू के लिए होगा, और ये फाइनल हमारा, इसको हम बोल रहे हैं पावर सेट। देखिए पावर सेट और कार्टेशियन प्रोडक्ट बिल्कुल अलग-अलग है, उसमें एलिमेंट ऑर्डर्ड पेयर के रूप में होते हैं, यहाँ पर सबसेट की बात है, किसी भी सेट के कितने सबसेट बनाए जा सकते हैं, तो मैक्सिमम सबसेट को ही हम पावर सेट बोलते हैं। जैसे यहाँ पे टू एलिमेंट था तो टू एलिमेंट का यहाँ फॉर्मूला भी हमारे पास दिया है, two to power n equal to क्या होगा, मान लेते हैं अगर एन के जगह पर हम टू एलिमेंट ले लें तो ये फोर होगा, देख लीजिए वन टू थ्री फोर। अगर थ्री एलिमेंट हो तो एट सबसेट बनाए जाएंगे। तो power set is the collection of all subset which is developed on the basis of the main set. आप ये कह सकते हैं जैसे ए का अगर पावर सेट बनाए तो यहाँ पे पहला वैल्यू तो नल वैल्यू होगा, फिर वन होगा, फिर टू होगा, फिर थ्री होगा, और इस तरह से अलग-अलग जितने भी सबसेट पॉसिबल हैं किसी भी सेट के, उन्हीं को हम बोलते हैं, सबके कलेक्शन को हम बोलेंगे पावर सेट। तो पावर सेट को डिफाइन आप आसानी से कर सकते हैं। It is a set of all subset including the empty set. The cardinality of a power set of an element n, यहाँ पर आप लिख लेंगे element n is two to power n, ये फॉर्मूला है। तो किसी भी सेट में कितने एलिमेंट हैं उसको टू के पावर में करके आप उसके टोटल कंप्लीट पावर सेट को बना सकते हैं। अब पावर सेट और कार्टेशियन प्रोडक्ट दोनों अलग-अलग टर्म है, इसमें कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम यहाँ पावर सेट की बात करें, सारे सबसेट का कलेक्शन है, जबकि कार्टेशियन प्रोडक्ट अलग-अलग एलिमेंट के मल्टीप्लिकेशन के बाद हम तैयार करते हैं, वो ऑर्डर्ड पेयर होता है। स्वाभाविक है कि दो सेट की बात है तो उसके पेयर बनाएंगे इसके एलिमेंट को, और जितने सारे एलिमेंट के पेयर बन सकते हैं उन्हीं को हम बोलते हैं कार्टेशियन प्रोडक्ट। तो कार्टेशियन प्रोडक्ट आपने समझा, पावर सेट आपने समझा। उसके बाद ये पार्टीशन ऑफ ए सेट, देखिए पावर सेट का ही उल्टा काम हम यहाँ करेंगे। किसी भी सेट का कितने पार्टीशन हो सकते हैं, तो अगर इन सारे सेट को हम अलग-अलग बनाएं, तो जैसे अगर हम यहाँ पर इसी सेट की बात कर लें, इसके कितने पार्टीशन अलग-अलग हो सकते हैं, इनको जब हम डिवाइड करेंगे तो एक बात ध्यान में रखना है कि partition of a set, it is a collection of n disjoint set. मतलब किसी भी सेट के कितने डिसजॉइंट से अलग-अलग सेट बनाए जा सकते हैं, उन्हीं को हम बोलते हैं partition of a set. It satisfies following three condition. इसमें तीन कंडीशन है जो आपको ध्यान में रखने हैं। पहला, it does not contain the empty set. देखिए पावर सेट में हमने एम्प्टी को भी बनाया था, इंक्लूडिंग एम्प्टी सेट। यहाँ पर सबसे पहले तो एम्प्टी सेट को निकाल देना, एम्प्टी सेट नहीं होता है। अब अगर सी के हम पार्टीशन की बात करें तो आप देखिए कि क्या-क्या हो सकता है। तो यहाँ पर जो पार्टीशन होगा हमारा, सबसे पहले वन का होगा। एक पार्टीशन की हम बात करेंगे तो एक दूसरा पार्टीशन ये हो सकता है, तीसरा पार्टीशन वन टू का हो सकता है, तो ये हम इस सेट को, इसकी कार्डिनलिटी जो है यहाँ पर है टू, लेकिन इनको जब हम सबसेट में डिवाइड करेंगे तो हमारे पास वन सेट के दो हुए और एक दो सेट के हो गए, मतलब यहाँ पर तीन अलग-अलग सेट हम बना पाने में सक्षम हैं। इसी को बोलते हैं पार्टीशन ऑफ ए सेट। इस सेट के कितने पार्टीशन बनाए जा सकते हैं, डिसजॉइंट सेट होने चाहिए। मतलब डिसजॉइंट सेट, अब इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, इसको हम सी वन मान लें, इसको सी टू मान लें, इसको सी थ्री मान लें। तो ये क्या कहता है, सबसे पहले तो it does not contain the empty set, empty set नहीं होना चाहिए, ये तो क्लियर हो गया। इसके बाद बोलता है union of subset equal to original set. अगर सबका यूनियन हम कर ले, मतलब C one union C two union C three, ये हमारा ओरिजिनल सेट होना च-, हो जाएगा वन टू और थ्री। आप देख सकते हैं हमारा ओरिजिनल सेट यहाँ पे दो ही है। सी की बात अगर हम करें तो हमारे पास यही दो एलिमेंट हमको मिल जाएंगे कि one union two union one two. अब सेट में तो हमको पता है कि डबल वैल्यू तो डाल नहीं सकते हैं, तो यहाँ पर जो वैल्यू होगा वो ओरिजिनल सेट हमको मिल जाएगा अगर हम यूनियन करें तो। और किसी भी डिसजॉइंट सेट में intersection of any two distinct set is empty. आप देख सकते हैं अगर हम सी वन और सी टू का इंटरसेक्शन करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, फाइव मिलेगा। अगर सी टू को इंटरसेक्शन हम सी थ्री से कर लें तो यहाँ पर जो सेट हमने बनाया है इसमें अलग-अलग लेवल पर जो सेट है वहाँ पे हमको फाइव ही मिलेगा, एक साथ नहीं मिलेगा, एक पार्टीशन में। अब देखिए ये अलग पार्टीशन है, ये पार्टीशन सिंगल सेट का अलग है और डबल सेट का अलग है। अब इसको इसके साथ पार्टीशन करने की ज़रूरत नहीं है, ये ध्यान में रखेंगे। तो यहाँ पर डिसजॉइंट सेट में सी टू और सी थ्री की बात हम नहीं करेंगे। अगर यहाँ पर दो सेट का अगर मेंबर अधिक होता तो दो दो सेट का हम बनाते, तो उस डिसजॉइंट सेट की बात करता है। मतलब अगर यहाँ पर थ्री होता तो हमारे पास एक और सेट यहाँ पे बन जाता। ज़रा सा देख लें आप, थोड़ा सा समझ लें, कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर हमारे पास थ्री एलिमेंट होते तो हम यहाँ पर क्या करते, सी वन में हम एक और एलिमेंट थ्री के लिए बनाते, सिंगल एलिमेंट। डबल एलिमेंट के लिए हम क्या करते, वन थ्री होता और टू थ्री होता। तो इस तरह से अलग अलग जो पार्टीशन हमारे बन रहे हैं, सिंगल एलिमेंट, डबल एलिमेंट, इनके बीच अगर हम इंटरसेक्शन करें तो निश्चित रूप से यहाँ पर हमको ये जो सेट बन रहे हैं इसका इंटरसेक्शन हमेशा फाई होगा, ये ध्यान में रखना है। अब सी, अगर इसको हम सी वन ले लें, ये सी टू है, ये सी थ्री हो, अलग अलग सेट है, तो सिंगल एलिमेंट सेट को इंटरसेक्शन अगर करेंगे डिसजॉइंट सेट में तो वो एम्प्टी, चाहे डुअल सेट की करें या फाइनल थ्री सेट करेंगे तो थ्री सेट का एक ही सेट बनेगा। तो नंबर ऑफ एलिमेंट के आधार पर इसका डिवीजन हम करेंगे और यूनियन करेंगे तो ओरिजिनल सेट मिलेगा, और डिसजॉइंट सेट जितने भी हम बना रहे हैं उन सेट का इंटरसेक्शन हमेशा कोई भी वैल्यू, खास करके अगर हम देखें तो इंटरसेक्शन में हमको एम्प्टी सेट मिलना चाहिए, उसमें कोई भी वैल्यू रिपीट नहीं होना चाहिए। तीसरा नंबर आता है बेल नंबर। बेल नंबर क्या कहता है कि किसी सेट के कितने पार्टीशन आप बनाएंगे। मान लेते हैं इसी सेट की हम सी की बात कर लें तो इस से सी सेट सी में इसकी कार्डिनलिटी क्या होगी, कार्डिनलिटी है थ्री। और बेल नंबर ये बोलता है कि इस सेट में कितने पार्टीशन आप बना सकते हैं। सबसे पहले इसमें फर्स्ट पार्टीशन अगर हम कर दें तो फर्स्ट पार्टीशन इस सेट का ऐसा हो सकता है, वन टू और थ्री, ये सारे वैल्यू होंगे। दूसरे पार्टीशन में वन को हम अलग कर लें और टू और थ्री को एक साथ रख लें। तीसरे पार्टीशन में वन और टू को हम एक साथ कर लें और थ्री को अलग कर लें। फोर्थ पार्टीशन जो होगा उसमें हम टू को एक साथ कर लें, वन और थ्री को एक साथ लेंगे और फिफ्थ पार्टीशन में हम सबको एक साथ रखेंगे, वन टू एंड थ्री। मतलब इस थ्री एलिमेंट के अगर हम पार्टीशन करने की कोशिश करें तो पहला तो फाइव के साथ होगा और दूसरा पार्टीशन दो पार्ट में बटेगा। एक एलिमेंट को हमने अलग सेट बना लिया, बाकी दोनों एलिमेंट एक साथ रहेंगे। अब इस एक से एलिमेंट को अलग-अलग हम निकाल सकते हैं, एक बार वन को निकालेंगे, एक बार टू को निकालेंगे, एक बार थ्री को निकालेंगे, जैसा कि हमने यहाँ सिंगल वन को निकाला है, यहाँ थ्री को निकाला है और यहाँ पर टू को निकाला है, और फिर उसके बाद तीनों को एक साथ हमने रखा है। तो इस तरह से जो सेट हमारे पास बन रहे हैं इसको आप इस तरह से नहीं करके हम ऐसा कर लेते हैं कि वन, टू और थ्री। तो ये हमारा फिफ्थ पार्टीशन है जिसमें सबको अलग-अलग हमने कर लिया, दो को एक ग्रुप में रखा, एक को अलग किया, दो को एक ग्रुप में रखा, दूसरे एलिमेंट को अलग किया, इसको रख के इसको किया, और इसमें पूरे सेट के साथ एक फाई के साथ हम जोड़ दिया। तो ये इतने पॉसिबल पार्टीशन संभव है। पार्टीशन कितने हो गए? तो इस पार्टीशन को देखिए, बेल नंबर बोलता है कि count the number of ways to partition a set, कि कितने तरीके से पार्टीशन कर सकते हैं। तो ये थ्री वेरिएबल नंबर को, जिसकी कार्डिनलिटी थ्री है, उसको पार्टीशन जब हम करने की कोशिश किए तो इस पार्टीशन को ही हम बोलते हैं बेल नंबर। और ये बेल नंबर बी एन से रिप्रेजेंट किया जाएगा। और ये कितने तरीके से पार्टीशन हमने किया? पांच अलग-अलग तरीके से, क्योंकि एक तो कंप्लीट सेट है जिसको नल सेट के साथ पार्टीशन कर सकते हैं, फिर एक एक को अलग किए तो वन टू थ्री हो गया, और फिर उसके बाद सारे पार्टीशन को, सारे वैल्यू का अलग-अलग सेट हमने बना लिया। तो ये जितने भी पॉसिबल पार्टीशन थे वो इतना ही हो सकते हैं, इससे ज़्यादा पार्टीशन हम नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे बेल नंबर आपके सिलेबस में नहीं है, उसको जानने की ज़रूरत नहीं, लेकिन चूंकि सेट ऑपरेशन की बात है तो बेल नंबर की बात अगर कहीं बुक में हो तो आपको घबराना नहीं है, आप आसानी से समझ गए होंगे कि बेल नंबर वो नंबर है जो शो करता है कि किसी भी सेट के कितने पार्टीशन मैक्सिमम बनाए जा सकते हैं, क्योंकि जो बेल नंबर इंडिकेट करता है उससे ज़्यादा पार्टीशन संभव नहीं है किसी भी सेट का। उसके बाद पार्टीशन कैसे करने हैं, पार्टीशन जब भी करेंगे तो नल एम्प्टी सेट की बात नहीं करेंगे, उसमें जितने भी संभव होगा, जितने भी सबसेट बनाए जाएंगे, मैक्सिमम सबसेट का पार्टीशन आप कर सकते हैं। और सबसेट का पार्टीशन इस तरह से डिसजॉइंट सेट के रूप में करेंगे कि उसमें कोई भी कॉमन एलिमेंट ना हो। तो आगे आपके सिलेबस में सिर्फ कार्टेशियन और पावर सेट की बात है तो इसको विशेष रूप से ध्यान में रखेंगे। और उसके बाद पार्टीशन ऑफ सेट या बेल नंबर की बातें हैं, बुक में आप जब पढ़ेंगे तो हो सकता है दिया गया हो, तो उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप आसानी से इसको समझ सकते हैं। और ये कहानी शुरू होती है सेट ऑपरेशन की। तो इस पूरे वीडियो लेक्चर सीरीज में हमने समझा कि सेट है क्या, सेट कितने तरह का हो सकता है। सेट एक तरह से बहुत सारे एलिमेंट का कलेक्शन है और इस एलिमेंट के साथ बहुत सारे ऑपरेशन परफॉर्म किए जाएंगे, जिसमें यूनियन है, इंटरसेक्शन है, कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए सेट है, उसके बाद सब्ट्रैक्शन ए माइनस बी या बी माइनस ए का कॉन्सेप्ट है, उसके बाद कार्टेशियन या क्रॉस प्रोडक्ट की बात होती है, पावर सेट की बात होती है, पार्टीशन ऑफ सेट की बात होती है, बेल नंबर की बातें हैं। तो ये सारे बेसिक कॉन्सेप्ट पर हमने डिस्कशन किया है। इसको ठीक से आपको याद रखना है ताकि आगे अंडरस्टैंडिंग में बहुत काम आने वाले हैं और इन पर बहुत सारे ऑपरेशन आप परफॉर्म करने वाले हैं। तो सेट ऑपरेशन में इतनी ही बात कह के हम वीडियो क्लोज करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिस पर डिस्कशन किसी और टॉपिक पर करेंगे और सेट ऑपरेशन को सेट से संबंधित, सेट थ्योरी से संबंधित जितने भी और भी संभावनाएं हैं उनको समझने की कोशिश करेंगे, ताकि इससे संबंधित किसी भी प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करने में, उनको प्रोसेस करने में हमें कोई समस्या ना हो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।